हर रोज आप ट्रेडिंग करने आते हैं सुबह, लेकिन आप एक ट्रेड लेते हैं उल्टा चला जाता है, आप कॉल लेते हैं मार्केट नीचे चला जाता है, आप पुट लेते हैं मार्केट ऊपर चला जाता है। इस ये जो परेशानी है ऑलमोस्ट सबके साथ जब मार्केट में कोई आता है तो ये दिक्कत होता है, लेकिन लेवल्स को समझने के लिए कई साल लग जाते हैं। इसलिए आज मैं आपके लिए एक ऐसा बहुत ज्यादा शानदार एक ऐसा इंडिकेटर लेके आया हूं जिसके थ्रू आप बिल्कुल आज से आपका ट्रेडिंग पूरा बदल जाएगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूं। इस इंडिकेटर का नाम, इसका सेटिंग मैं बिल्कुल पक्की तौर पे आज मैं आपको इसी वीडियो में ही बताने वाला हूं। सिर्फ आपको ध्यान से पूरे वीडियो में बना रहना है। किसी भी वक्त मैं इसका नाम बता सकता हूं और इसका सेटिंग भी बता दूंगा ताकि आप इसको सेट कर पाए। बिना सेटिंग के अच्छे से काम नहीं करेगा। शुरू करते हैं। ये जो मैंने चार्ट खोल रखा है ये बैंक निफ्टी का है और आज का ये छह तारीख का है। छह तारीख की उसने कैसे काम किया, किस तरीके से इस इंडिकेटर के माध्यम से आप बहुत जबरदस्त पैसे कमा सकते थे, इसके बारे में मैं पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। ये जो इंडिकेटर है ये निफ्टी में भी काम करेगा, फिन निफ्टी में भी काम करेगा, किसी भी इंडेक्स पे काम करेगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। अब ये जो मैंने टाइम फ्रेम जो यहाँ पे मैंने सेट किया है ये मैंने एक मिनट का किया है। आप चाहे इसको तीन मिनट के कर सकते हैं, पांच मिनट कर सकते हैं, पर पांच मिनट से ज्यादा मत जाइए, उसमें आपको थोड़ा सा समझने में दिक्कत होगा। कम से कम पांच मिनट तक जाइए, उससे ज्यादा मत जाइए। अब मैंने एक मिनट पे कर रखा है। अभी कुछ बातें इस इंडिकेटर के मुतल्लिक मैं करूंगा जो जानना बहुत जरूरी होता है। सबसे पहला पॉइंट, मार्केट जब शुरू होता है जिस भी रंग का ये इंडिकेटर आपको दिखा रहा है, ग्रीन मतलब ऊपर जाएगा, लाल मतलब मार्केट नीचे आएगा। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया है। अब ये हो गया पहला आपकी बात है। दूसरी बात, आपका जो टारगेट होगा वो सिर्फ 50 से 60 पॉइंट होगा, 50 से 60 पॉइंट, 50 से 60 पॉइंट ये बहुत बड़ा नंबर है, इसको कम मत आंकिएगा, बिल्कुल भी कम नहीं आंकना है इसको, आपको ये पॉइंट देके भी जाएगा। 100 पॉइंट की उम्मीद मत करिए, 150 200 पॉइंट की उम्मीद मत करिए, आप 50 से 60 पॉइंट रखिए, मार्केट आपको बहुत अच्छा पैसा देगा। हो सके तो एक मिनट टाइम फ्रेम पे मैं आपको दिखा रहा हूं, आप एक बार कल प्रैक्टिस करके देखिएगा, 10-20 दिन प्रैक्टिस करिए, आपको समझ में आ जाएगा। फिर से एक बार बता रहा हूं मैं, आज गारंटी के साथ मैं आपको इस इंडिकेटर का नाम, इसका सेटिंग बताने जा रहा हूं। वीडियो में बने रहिए तो शायद आपको फायदा मिलेगा। अब देखिए, ये हो गया, मैंने एक बात आपको बताया है। इस इंडिकेटर की कुछ और कंडीशन मैं बता देता हूं, उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। चलिए साथ साथ एक एक करके मैं बताते हुए चलूंगा तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। मार्केट शुरू हुआ यहां से, आज 6 तारीख, पहले कलर है ग्रीन कलर, मतलब मार्केट ऊपर चढ़ेगा। हो सकता है यहाँ पे आपको किसी दिन लाल भी दिख जाए और मार्केट चढ़ता हुआ भी दिखेगा। इसलिए याद से अगर आप एक मिनट टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हैं तो पहला जो रंग रहेगा इंडिकेटर का मार्केट शुरू होते ही कोई ट्रेड नहीं लेना है। जब मार्केट में वो इंडिकेटर रंग बदलेगा, जैसे ये ग्रीन से यहाँ पर लाल हुआ लगभग साढ़े नौ बजे के आसपास, उस वक्त आपको ट्रेड लेना है। जैसे ही मार्केट शुरू होता आपको ट्रेड तब नहीं लेना है। इसको अच्छे से दिमाग में रख लीजिए आप। मैं रिपीट कर देता हूं, जैसे ही मार्केट शुरू होगा इंडिकेटर का कलर कोई भी हो ट्रेड मत लीजिए। जब इंडिकेटर का कलर बदलेगा आपको तब ट्रेड लेना है, क्योंकि बहुत बार होगा ये आपको फॉल्स इंडिकेट करेगा। कैसे मार्केट शुरू हुआ, इंडिकेटर दिखा रहा है लाल, लेकिन मार्केट आपको चढ़ता हुआ दिखेगा। इसलिए पहले जब रंग, जब तक पहला रंग नहीं बदलता है तब तक आप ट्रेड मत लीजिए। ये हो गया पहला कंडीशन। मैं पहले कंडीशंस बता देता हूं कि इस इंडिकेटर के साथ आपको काम कैसे करना है। दूसरा कंडीशन, अगर मान लीजिए ये तो लाल है, आपने ट्रेड ले लिया, कंडीशन क्या है, कैंडल्स इसके नीचे होने चाहिए। जब लाल कलर का कैंडल बन रहा है और इंडिकेटर भी आपको लाल रंग दिखा रहा है और लाल रंग के नीचे इंडिकेटर है लाल कलर का, तब आपको पुट लेना है। यहां पर एक ध्यान दीजिए, लाल कलर का इंडिकेटर है, मतलब लाल रंग दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है कि आपको पुट, पुट लेना चाहिए, लेकिन मार्केट इस इंडिकेटर के ऊपर है। ऐसे समय में आप पुट लेंगे क्या? कभी नहीं लेंगे। ये हो गया दूसरा पॉइंट, आपको समझ, मैं रिपीट कर देता हूं। इंडिकेटर अगर हरा है तो मार्केट के कैंडल्स उस हरा कलर के ऊपर होने चाहिए। इंडिकेटर के ऊपर हरा रंग के या कोई भी रंग का कैंडल चलेगा, पर उसके ऊपर होने चाहिए, तब जाके आप कॉल लेंगे। पुट कब लेंगे? जब लाल कलर हो जाएगा इंडिकेटर का और कैंडल्स उसके नीचे होंगे, उसके ऊपर होंगे। जैसे ये एक एग्जांपल है, लाल कलर बन गया पर कैंडल्स क्या है इसके ऊपर है। आप क्या करेंगे, आप ट्रेड नहीं लेंगे, आप यहाँ पे कॉल इसको सस्टेन करेंगे। ये हो गया दूसरा कंडीशन। अभी आते हैं हम कि इसको ट्रेड कैसे करना है। जैसे ही लाल आ गया आप ले लीजिए पुट, 50-60 पॉइंट तक वेट करिए, 50-60 पॉइंट मिल गया निकल जाइए। अगर 50-60 पॉइंट नहीं मिलता तो क्या करेंगे, हो सकता है मार्केट 20-30 पॉइंट जाए और फिर मार्केट रिवर्स कर जाए। तो जैसे ही आपके लाल कलर के, मान लीजिए आपने पुट लिया है, मार्केट 20-30 पॉइंट नीचे आया, फिर धीरे धीरे लाल कलर को क्रॉस करने लगा, जैसे क्रॉस करने लगेगा आप वहां से वापस चले जाइएगा, मतलब आप एग्जिट कर दीजिए। पर बहुत बार होगा, क्या होगा, मार्केट ऐसे आया, इस लाल कलर के इंडिकेटर को छुएगा, क्रॉस नहीं करेगा, वापस यहां से नीचे चलाएगा। तो आपको होल्ड करना है, आपको बस वेट करना है कि मार्केट आपके इंडिकेटर को क्रॉस करके उल्टे दिशा में ना चला जाए। अगर उल्टे दिशा में जाता है तो आप वहां से एग्जिट हो जाइए। आपको मैं गारंटी देता हूं, अगर उल्टे दिशा में जाता भी है तो आपका एसएल पता है कितना रहेगा, सिर्फ 10 से 20 पॉइंट, वो भी सिर्फ बैंक निफ्टी में। और आपको ट्रेड कितने मिलेंगे दिन भर में उसकी कोई गिनती नहीं है, बहुत सारे ट्रेड मिलेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल आज अगर आपने ये इंडिकेटर लिया होता तो देखिए ये पहला 50-60 पॉइंट आस, आसानी से मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे पचास पॉइंट साठ पॉइंट मिलने के बाद आप चुपचाप बैठ जाइए, आप एग्जिट हो जाइए, चुपचाप बैठिए, देखिए मार्केट को जाने दीजिए दीजिए ना 200 पॉइंट नीचे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको तो आपका फायदा मिल गया।
लेकिन क्या हुआ, मार्केट यहाँ से रिवर्स किया, धीरे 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 यहाँ से ऊपर चला गया। अब यहाँ पे ग्रीन कैंडल बन गया, ग्रीन इंडिकेटर बन गया। आप यहाँ से फिर से कॉल ले सकते हैं, यहाँ पे आपने कॉल ले लिया, फिर से आपको 50 पॉइंट का फायदा। अब यहाँ पे लाल इंडिकेटर बना, लेकिन यहाँ पे मार्केट क्या है, ऊपर है इंडिकेटर के। आप यहाँ से एग्जिट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्यों मार्केट अभी भी कॉल साइड दिखा रहा है, आप यहाँ पे वेट करेंगे। फिर ये हो गया, लगातार थोड़ी ही देर में देखिए 10 साढ़े दस बजे तक आपने 120 पॉइंट कमा लिया बिना टेंशन के। आइए मैं आपको और दिखाता हूं। ये यहाँ पे लाल रंग आ गया, यहां से आपने ले लिया, जहां से लाल रंग बन रहा है वही से पुट ले लीजिए, चिंता मत, ज्यादा सोचिए मत, सोचना नहीं है। अब मैं थोड़ी देर पहले क्या उदाहरण दे रहा था, हो सकता है मार्केट पहले नीचे जाए फिर ऊपर जाएगा, ये ऊपर गया, पर आपके इंडिकेटर को क्रॉस किया क्या? नहीं किया। आप बने रहिए, चुपचाप रहिए, शांत रहिए, मार्केट आपको पैसा देगा। फिर मार्केट वापस आया, जैसे 50-60 पॉइंट बन जाता एग्जिट कर जाइए, वेट मत करिए, वहां पे रुकिए मत। दूसरा, यहाँ पे हरा कलर बना, बन रहा है, आपने यहाँ पे ले लिया कॉल, फिर यहाँ पे लाल कलर बना है, लेकिन लाल कलर नीचे आया क्या लाल इंडिकेटर के? नहीं, आप बैठे रहिए, देखिए मार्केट धीरे धीरे करके आपको फिर से 50 पॉइंट, तो साढ़े ग्यारह बजे तक आप चार ट्रेड ले लिए अपने। आप सोच के देखिए, सुबह से पहला ट्रेड छोड़ दीजिए, पहले मार्केट शुरू होते सब पैनिक करते हैं ना, अरे मार्केट बड़ा भाग रहा है, मैं ले लूं क्या, ले लूं क्या। आपको ये करने की जरूरत नहीं है। साढ़े ग्यारह बजे तक मैंने आपको चार ट्रेड दे दिए, कितने पॉइंट्स बन रहे हैं आपके यहाँ पे, आपको पता है चार ट्रेड में 50 पॉइंट करके ले लीजिए आप, 200 पॉइंट हो गया। 200 पॉइंट हिसाब करके देखिए, 200 पॉइंट साढ़े ग्यारह बजे तक। दिन भर और काम करने की जरूरत है आपको? बिल्कुल भी नहीं है। आप इन द मनी में ट्रेड करिए, देखिए आउट ऑफ द मनी में मत जाइए, लेकिन एक बात मैं आपको बात कह रहा हूं, और ये बहुत कम समय के लिए आएगा, फटाफट फटाफट आएगा, आपको पैसा दे के चला जाएगा। इन द मनी में ट्रेड करिए, इन द मनी के पैसे नहीं है कोई बात नहीं, मैं आपको रेंज बता देता हूं प्रीमियम का, कम से कम 130 से लेके 180 इस बीच में आप खर्चा करिए एक प्रीमियम का, एक लॉट का बैंक निफ्टी में 130 से 180 किसी भी दिन, गुरुवार को छोड़ के, उस दिन तो थोड़ा सस्ता हो जाएगा, बाकी के दिन 130 से 180 के बीच में आप ट्रेड करिए, देखिए आप कितना जबरदस्त कमा सकते हैं। बहुत आसान है। अच्छा, यहां से और आगे चलते हैं, ये देखिए मार्केट ने यहां से बहुत बड़ा मूव दिया था आज सुबह, या सारे लोग रो रहे थे ना आज मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, लेकिन मैंने आपको साढ़े ग्यारह तक 200 पॉइंट दिलवा दिए। बस आपको प्रैक्टिस करना है। हाँ, यहां से 200 पॉइंट शायद गया होगा, पर मैंने आपको क्या कहा, हमारा कितना टारगेट है 50 से 60 पॉइंट, उससे ज्यादा मत जाइए, मार्केट को भागने दीजिए। याद रखिए मार्केट आपको थोड़ी देर बाद फिर से ट्रेड देने वाला है। देखिए आया मार्केट नीचे फिर से, लाल कलर, लाल इंडिकेटर आ गया, ले लीजिए ट्रेड।
जैसे मैंने आपको कहा यहाँ से एक हो सकता है मार्केट ऊपर चला जाएगा, आप एग्जिट कर दीजिए, एग्जिट कर दीजिए। हो सकता है कभी कभार आपका ये लॉस में परिवर्तित हो सकता है। एक ट्रेड क्या होगा, ज्यादा ही लेना पड़ेगा ना, एसएल हिट भी हो रहा है, कितने पॉइंट्स का एसएल हिट होगा, 5 से 10 पॉइंट, मतलब ना के बराबर आपका सिर्फ ब्रोकरेज ही जा रहा है। लेकिन जैसे ही लाल में बना हुआ है, मैंने आपको क्या कहा, मार्केट अगर विपरीत दिशा में जाता है तो ठहरिएगा मत। आपने अगर फिर से ट्रेड ले लिया, देखिए यहां से आपको 50 पॉइंट 60 पॉइंट दे ही देगा, मतलब आपका जो एसएल कटा भी है, जो पिछला ब्रोकरेज गया है, उसका पैसा पूरी तरीके से वसूल हो जाएगा। ठीक है, आइए और आगे बढ़ते हैं। ये देखिए आगे, यहां से हरा रंग वापस 50-60 पॉइंट, ये तो ज्यादा गया, मैं आपको बात बात की बात 50-60 पॉइंट आराम से हो गया। तो दिन भर में आप कितना ज़्यादा कितना सारा आप ट्रेड ले सकते हैं जिसका कोई गिनती भी नहीं होगा, आप इतना ज़्यादा ज़्यादा इसमें ट्रेड ले सकते हैं। तो इसलिए बेहतर होगा कि आप इसको थोड़ा प्रैक्टिस करें। मैं नाम बता देता हूँ, ठीक है। देखिए नाम है इस ट्रेड, इस, इस इंडिकेटर का, अरे आजा, हाँ याद कर लीजिए, लिख लीजिएगा, C M ultimate M A. मैं एम ए का फुल फॉर्म क्या है, मूविंग एवरेज, ठीक है। आप इसमें ज्यादा कंफ्यूज मत होइएगा। ये सारे जितने सारे ई एम ए है ना, मूविंग एवरेज के जो इंडिकेटर्स है ना, वो सबका बाप है ये। बहुत सारे लोग 4-5 लगाते, 3 लगाते, 2 लगाते, इसका ये सेटिंग उसका, अरे एक काफी है। The one is more than enough for every index. इसका सेटिंग क्या है, मैं सेटिंग एक, एक बार बता देता हूं आपको। यहाँ पर जाइए, सेटिंग में जाइए, कुछ नहीं, सिर्फ यहाँ पे नीचे ये जो दिख रहा है ना, यहाँ पे 35 कर दीजिए। बाय डिफॉल्ट कितना है मुझे याद तो नहीं है, उसको 35 करना है, 40 नहीं, 15 नहीं, 50 नहीं, 60 नहीं, 35, उससे ज्यादा नहीं। 35 में बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। मैंने एक मिनट में मैं आपको करके दिखाया, आपको क्या करना है इसको हर टाइम फ्रेम में आपकी मर्जी है। मेरे हिसाब से एक मिनट में बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है ये। तो एक मिनट में करके देखिए, आपको सुबह सुबह दो सौ, सौ, डेढ़ सौ पॉइंट का भी अगर आपको मोमेंटम मिल जाता है ना, सच बता रहा हूँ, आपको दिन भर बैठने की जरूरत भी नहीं। दिन भर बैठ भी लेंगे ना आप, सिर्फ पैसे छापेंगे और कुछ करने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है इस वीडियो जैसा, इस इंडिकेटर जैसा पूरी यूट्यूब में दूसरा कोई इंडिकेटर के बारे में कोई शायद बता नहीं सकता। फ्री में मैंने आपको फ्री में बता दिया। मेरे और भी पेड वाले हैं, प्रीमियम और भी है, लेकिन उसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रखा है, आप वो भी जाके देख सकते हो, उनको भी आप चूज कर सकते हैं, उन पर भी काम कर सकते हैं, इस पर भी जी आपकी जो मर्जी आपको कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप, आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।